जहां अभी हम इलेक्शंस के रिजल्ट के बाद से देख रहे हैं कि कैसे अपोजिशन और specially India alliance P M Narendra Modi और बी जे पी के चार सौ प्लस प्लान्स को काटने के बाद जश्न मनाते हुए दिख रही है। वहीं आपको बता दें कि शायद इस जश्न में दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल और स्पेशली आम आदमी पार्टी शामिल नहीं होंगे, इसलिए भी क्योंकि आम आदमी पार्टी ने अपने होम ग्राउंड दिल्ली में ही एक भी सीट नहीं जीती है और सातों की सातों लोकसभा सीट पर बी जे पी का राज है। पर यहाँ हम इलेक्शंस की नहीं बल्कि दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में फंसे दिल्ली गवर्नमेंट और आम आदमी पार्टी के मेंबर्स की बात कर रहे हैं। बीते दिन ही हमने देखा है कि कैसे Supreme COURT में जस्टिस अरविंद कुमार और संदीप मेहता की बेंच ने इस केस में former deputy C M Manish Sisodia को बेल देने से साफ मना कर दिया था। जहां इस फैसले से आम आदमी पार्टी को झटका मिला है, वहीं आपको बता दें कि दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल के इंटरिम बेल का फैसला भी डिस्क्लोज करते हुए स्पेशल जज कावेरी बवेजा ने पॉलिटिकल गलियारों में एक नई हलचल मचा दी है। आपको ध्यान ही होगा कि दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल ने इस केस में राउस एवेन्यू कोर्ट से इंटरिम बेल की मांग की थी सात दिनों के लिए ऑन मेडिकल ग्राउंड्स पर। इसको ही अपोज करते हुए ई डी की ओर से मौजूद ए एस जी एस वी राजू ने उल्टा दिल्ली सी एम को खूब फटकारा था, इसलिए भी क्योंकि केजरीवाल की ओर से मौजूद होते हुए सीनियर एडवोकेट एन हरिहरन ने कहा था कि केजरीवाल की तबीयत बहुत ही खराब है, उन्हें कई टेस्ट करवाने की जरूरत है और उनका वजन भी कम हो रहा है। इसी को सिंपैथी गेन करने का बहाना बनाते हुए ए एस जी एस वी राजू ने कहा था कि he says there is weight loss, it's a false statement. When he entered jail his weight was sixty four kgs and thereafter his case is that weight is sixty five kilograms. Where is the weight loss? It's a figment of imagination. It is only sympathy. There is no weight loss, there is weight gain. और हेल्थ मैटर्स को ध्यान में रखते हुए और सबको चौंकाते हुए स्पेशल जज कावेरी बवेजा ने अपना ऑर्डर डिस्क्लोज किया है और दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल की इंटरिम बेल को रिजेक्ट कर दिया है। जी हाँ, आपने सही सुना। इस न्यूज से अभी दिल्ली सी एम उभरते ही थे कि उन्हें जुडिशियल कस्टडी में उन्नीस जून तक रहने का ऑर्डर भी स्पेशल जज कावेरी बवेजा ने सुना दिया है। हालांकि आपको बता दें कि ये सुनकर दिल्ली सी एम की ओर से मौजूद सीनियर एडवोकेट विवेक जैन ने स्पेशल जज कावेरी बवेजा को बताया भी है कि कैसे दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल की तबीयत को लेकर बहुत ही कंसर्न्स है और ये भी बताया कि कैसे On June second, when he surrendered, three different weighing scales were used in Tihar jail to measure his weight and they showed three different readings. लेकिन ये सब बातें सुनने के बाद स्पेशल जज कावेरी बवेजा ने कहा है कि इन मामलों को लेकर एक न्यू एप्लीकेशन कोर्ट में मूव की जा सकती है और ये स्पेसिफाई करते हुए कि दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल को आखिर में कौन सी रिलीफ चाहिए। आपको बता दें कि इस बेल प्ली को रिजेक्ट करने के अलावा स्पेशल जज कावेरी बवेजा ने कहा भी है कि उन्होंने दिल्ली सी एम के लिए कुछ स्पेसिफिक टेस्ट करवाने के ऑर्डर्स भी पास किए हैं and stated, I have issued certain directions for his diagnostic test to be conducted. हालांकि इसमें कोई शक नहीं है कि आम आदमी पार्टी के लिए ये एक बहुत ही बुरी खबर है। जैसा कि आपको पता ही है कि आम आदमी पार्टी चीफ और दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल द्वारा इस मामले में इंटरिम बेल प्ली फाइल करना शुरुआत से ही काफी कंट्रोवर्शियल रहा है, इसलिए भी क्योंकि लोगों के मन में सवाल यही था कि भला उन्होंने कैसे Supreme Court के ऑर्डर को एक्सटेंड करवाने की मांग एक लोअर कोर्ट से की है। इस केस हियरिंग के दौरान ही सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने शुरुआत में ही कह दिया था कि कैसे ये प्ली मेंटेनेबल ही नहीं है and stated interim bail is not maintainable as the court cannot modify the order of the Supreme Court mandating Kejriwal to surrender tomorrow. The date cannot be modified. It is our reading of the judgment. और यही बात ई डी की ओर से मौजूद होते हुए A S G S V Raju ने भी कही और स्टेट किया था कि this application asking permission for not to surrender is not maintainable. It's in teeth of the order of Supreme Court. He has to surrender. He is not on interim bail because of this court's order. He is on interim bail because Supreme Court order. He is asking for extension of Supreme Court order which is not permissible. सिर्फ यही नहीं, एक इल्जाम तो ई डी ने दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल पर यह भी लगाया था कि उन्होंने इस केस में बहुत बातें कोर्ट से छुपाने की भी कोशिश की है और इन सब के बेसिस पर तो उनकी प्ली को डिसमिस ही कर देना चाहिए। हालांकि इसका पलट जवाब देते हुए सीनियर एडवोकेट एन हरिहरन ने ई डी को फटकारते हुए कहा था कि first argument is that there was suppression. Please see the order of Supreme Court. The prayer is grant interim bail for one week. Bail application was filed for which liberty was given. In that interim bail was also moved. I am referring to a judgment of Supreme Court. लेकिन यहाँ पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने भी ऐड करते हुए कहा था कि दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल अपनी हेल्थ से भी जुड़ी बातें छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। He stated there are several suppression of fact, false statements, including false statements about his health. आपको बता दें कि एक पॉइंट पर तो A S G S V Raju ने भी दिल्ली सी एम अरविंद केजरीवाल पर संदेह व्यक्त किया था कि जब उन्होंने उनके द्वारा पेश की गई लिस्ट पर एक नजर डाला जिसमें कि हॉल्टर टेस्ट भी शामिल था जो कि हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स के समय टेस्ट करवाई जाती है। A S G S V Raju had stated, why Holter test? What for? You have no heart condition. You're not even complaining you have heart condition. A person who is seriously ill can't campaign for such long durations. Therefore he wasn't sick. ये बोलने के बाद तो A S G S V Raju बिल्कुल भी नहीं रुके और एक एक करके दिल्ली सी एम को फटकारना शुरू कर दिया था और कहा था, a person who is saying that my condition is serious, look at his conduct. From the day he is released, he is campaigning everywhere and not like one minute or two minute, it's for hours. At that time, nothing happens to his health. He wants to cheat the court by delaying the test and delaying this application before this court. और तो और A S G S V Raju उनके इस सबमिशन से तो बिल्कुल भी खुश नहीं दिखे थे कि उन्हें एक हफ्ते का टाइम चाहिए था उन टेस्ट के लिए जो एक दिन में भी हो सकता है। And had stated, these are test which can be conducted in an hour or so. It doesn't require elaborate test running into days. Even if kidney is not working, the blood test isn't done which can be done in one hour. हालांकि आपको बता दें कि इन सब के बावजूद भी A S G S V Raju ने कहा भी था कि अगर कुछ ज्यादा सीरियस होता है या कुछ इंपॉर्टेंट टेस्ट करवाने होंगे तो वे खुद जेल में ध्यान रखेंगे कि दिल्ली सी एम को ये सब फैसिलिटीज मिले। And stated, if any tests are required, we will provide all facilities in jail.
If required, we will take you to A I M S or any hospital. आपको बता दें कि ये वेट का इशू दिल्ली सीएम ने अपने कई स्पीचेस में दिया है कि कहां पहले वे सत्तर किलो के थे और जेल से निकलने के बाद उनका वेट एकदम से तिरसठ किलो हो गया था और इतना जल्दी वेट फ्लक्चुएट होना किसी भी सीरियस मेडिकल कंडीशन का साइन होता है। इस बारे में तिहाड़ जेल अथॉरिटीज ने भी एक डेटा रिलीज किया था जिसकी वजह से उन्हें आम आदमी पार्टी की खूब फटकार भी मिली थी। According to Tihar jail data, C M's weight was sixty five kilograms on April one, sixty five kilograms on April three, sixty-six kilograms on April eight, sixty-five kilograms on April sixteen, sixty-six kilograms on April twenty-nine and sixty-four kilograms on May nine, a day before his release. यहाँ पर तिहाड़ जेल अथॉरिटीज ने दिल्ली मिनिस्टर आतिशी की फटकार इसलिए भी सुनी है क्योंकि उनका मेन सवाल ये था कि भला जेल अथॉरिटीज ने मार्च इक्कीस से क्यों नहीं डेटा को रिलीज किया है जब से कि दिल्ली सीएम अरेस्ट हुए थे। She stated, why not share the weight chart from that date onwards? Why selective sharing of the weight charts from April one onwards? B J P and P M Narendra Modi are trying to play with Arvind Kejriwal's life. He asked for seven days extended bail for kidney checkup, heart checkup, cancer detection, but B J P's political weapon E D opposed this in court. सिर्फ यही नहीं बल्कि आतिशी ने बीजेपी और जेल अथॉरिटीज को फटकारते हुए कहा भी है कि उन्होंने जेल में केजरीवाल को टॉर्चर करने का पूरा मन बना लिया है और इतनी गर्मी के बावजूद भी उन्हें कूलर नहीं दे रहे हैं। She stated, at a time when the temperature in Delhi is reaching forty-eight degrees Celsius, fifty degrees Celsius, coolers are provided to notorious criminals in Tihar jail. But Delhi's popular C M Arvind Kejriwal has not been given a cooler in the scorching heat. I want to ask this to the B J P. I want to ask their L G Sahab, how low will you stoop? हालांकि इस मामले में एक जवाब देते हुए तिहाड़ जेल अथॉरिटीज के एक सीनियर ऑफिशियल ने कहा है कि coolers are given to those inmates who are unwell and the court orders the authorities to do so. पर अब जो केजरीवाल को इंटरिम बेल में कोई राहत नहीं मिली है तो सारी नजरें अब उनकी रेगुलर बेल प्ली पर टिकी हुई है जो कि सात जून को होने वाली है। तो देखते हैं कि क्या इसमें दिल्ली सीएम को राहत मिलती है या नहीं। Till then keep following Law Chakra.